Hello friends, welcome to Geetakinnu.com. Geetakinnu.com में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे vegetable vermicelli pulao. इसे सब्जी वाले सेवैयाँ पुलाव भी कहा जाता है। इसे बनाना बहुत आसान है, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। एक एक दाना बिल्कुल अलग अलग होता है। ये देखिए, बिल्कुल अलग अलग एक एक सेवैयाँ बिल्कुल अलग अलग होती हैं। खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। आप मैगी खाना भूल जाएंगे अगर इसे खा लेंगे एक बार। तो इसे बनाने से पहले अगर आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद आपको एक बेल आइकन दिखाई देगा जिसे आपको ज़रूर क्लिक करना है। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए एक कप सेवैयाँ। ये रोस्टेड वाली नहीं है क्योंकि ये आप कलर देख सकते हैं इसका वाइट है, तो हमें इसे पहले फ्राई करना पड़ेगा फिर बॉईल करेंगे। अगर आप रोस्टेड ले रहे हैं तो आपको फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। उसके लिए ये पहचान है कि जो आपके रोस्टेड होंगे तो वो ब्राउन कलर के होंगे। और ये मैंने एक बड़ी शिमला मिर्च ली है जिसे मैंने इस तरीके से चॉप कर लिया है। एक बड़ी प्याज, इसे भी मैंने बारीक चॉप कर लिया है। तीन बड़े चम्मच ऑलिव ऑयल, इसकी जगह आप रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। थोड़ी सी मटर, ये फ्रेश मटर है। एक टमाटर जिसे मैंने बारीक काट लिया है। एक गाजर, इसे भी मैंने बारीक काट लिया है। वन फोर्थ टी स्पून हल्दी powder, half teaspoon red chilli powder, नमक स्वाद अनुसार, हाफ टी स्पून चाट मसाला। अब हम एक पैन रखेंगे गैस पे, इसमें वन टेबलस्पून ऑयल डाल देंगे। ऑयल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, हम इसमें सेवइयों को फ्राई करेंगे। अगर आप रोस्टेड ले रहे हैं तो आपको फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने यहाँ पर रोस्टेड नहीं ली है, आप देख सकते हैं इसका कलर वाइट है, तो हमें इसे पहले फ्राई करना पड़ेगा। हमें इसे मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक फ्राई करना है, जब तक कि इसका कलर हल्का सा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। ये देखिए, इसका कलर हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर दो गिलास पानी ऐड करूँगी।
हमें इसे तीन से चार मिनट तक पकाना है मीडियम फ्लेम पे, जब तक कि ये गल ना जाए। इसे बिल्कुल भी ओवर कुक ना करें, अगर ये ज़्यादा गल जाएगा तो आपस में चिपक जाती हैं सेवैयाँ। तो इसे हल्का सा कम ही पकाएँ, ज़्यादा ना पकाएँ। तो तीन से चार मिनट तक इसे आपको मीडियम फ्लेम पे पकाना है। इसमें हल्का सा नमक ऐड कर देंगे और इसे पकने देते हैं। जब तक हमारी सेवैयाँ पक रही हैं तब तक हम सब्जियाँ पका लेते हैं। तो इसके लिए मैंने ये कढ़ाई रखी है, इसमें मैं टू टेबलस्पून ऑलिव ऑयल डाल दूँगी। तेल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है, हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे। प्याज को हम हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। इसमें हम नमक ऐड कर देंगे। नमक डालने से प्याज हमारी जल्दी फ्राई हो जाती है। तो इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। इधर हम सेवैयों को देख लेते हैं, हमारी सेवैयाँ कुक हो चुकी हैं। जब आप इसे दबाएंगे तो ये टूट जाएंगी, इसे ये पिचकनी नहीं चाहिए। अगर ये पिचक रही हैं तो इसका मतलब ये ज़्यादा कुक हो गई हैं। तो जैसे हम हल्का सा दबाएं ये टूट जानी चाहिए। तो अब मेरी जो सेवैयाँ है वो पक चुकी हैं, मैं इसे छान लूँगी, पानी निकाल दूँगी सारा। सेवैयों को कुक करते टाइम आप बिल्कुल ध्यान रखें कि ये ज़्यादा ओवर कुक ना हो जाए, ताकि ये अलग-अलग रहें। अगर ये ओवर कुक हो जाएंगी तो अलग-अलग नहीं रहेंगी, चिपक जाएंगी। मैंने इसमें हल्का सा ऑयल डाला है, करीब वन फोर्थ टी स्पून, ताकि ये अलग-अलग हो जाएं, बिल्कुल आपस में चिपके ना। तो हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। और प्याज हमारी हल्की सी गोल्डन ब्राउन हो गई है। इसमें हम मटर ऐड कर देंगे। मटर हम पहले ऐड कर रहे हैं क्योंकि इसे थोड़ा सा टाइम लगता है पकने में। गाजर ऐड कर देंगे, गाजर को भी थोड़ा टाइम लगता है, तो इनको हमने पहले ऐड किया है ताकि ये पक जाएं। हल्दी ऐड कर देंगे, लाल मिर्च ऐड कर देंगे। अगर आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। मैंने इसे एक मिनट तक फ्राई कर लिया है। अब इसे हम कवर कर देंगे और इसे लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक पका लेंगे ताकि जो मटर और गाजर है वो अच्छे से पक जाए।
ये देखिए, मटर और गाजर हमारी पक चुकी हैं। अब इसमें हम ये शिमला मिर्च ऐड कर देंगे। शिमला मिर्च बहुत जल्दी पक जाती है, इसलिए हम इसे बाद में ऐड कर रहे हैं। इसे भी थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे, करीब एक मिनट के लिए। एक मिनट हो चुका है, इसमें हम टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर को कभी भी पहले ऐड ना करें, नहीं तो सब्जियां गलती नहीं है। तो मैं इसे बाद में ऐड कर रही हूँ, इसीलिए। अब इसे हम कवर कर देंगे और दो मिनट के लिए पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे। देखिए देखिए टमाटर हमारे गल चुके हैं। अब इसमें हम ये सेवैयाँ डाल देंगे। और सेवैयों को अच्छे से सब्जियों के साथ भून लेंगे हाई फ्लेम पे, ताकि जो सेवैयों का पानी है, मॉइस्चर है, वो सारा सूख जाए और हमारी सेवैयाँ बिल्कुल खिली खिली बने। तो मैंने गैस को हाई फ्लेम पे रख लिया इस टाइम। इसे इसी तरीके से हमें दो मिनट तक हाई फ्लेम पे भूनना है। अब इसमें हम लास्ट में चाट मसाला ऐड कर देंगे। चाट मसाला को हमेशा लास्ट में ऐड करें। और ये मैंने अच्छे से इसे भून लिया है। हमारे सेवैयाँ पुलाव बिल्कुल रेडी हो गए हैं। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे सर्व कर लेते हैं। मैंने गैस बंद कर दिया है। अब हम इसे सर्व करेंगे। ये मैंने प्लेट ली है, अब इसमें हम सर्व करेंगे। आप देख सकते हैं एक एक दाना बिल्कुल खिला खिला है, बिल्कुल भी सेवैयाँ आपस में चिपकी नहीं है। तो ये बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे खा लेंगे तो मैगी खाना छोड़ देंगे, इतनी टेस्टी है, बहुत ही टेस्टी लगती है, बच्चों को भी बहुत पसंद आती है और इसी बहाने बच्चे सब्जियां भी खा लेते हैं। तो बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे बच्चों को लंच में बना के दीजिए, नाश्ते में बना के दीजिए, आप खुद भी ऑफिस ले जा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही बढ़िया बनती है और बहुत जल्दी बन जाती है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइएगा आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए कितने खिले खिले बने हैं, बिल्कुल एक एक सेवैयाँ बिल्कुल अलग अलग है, बिल्कुल भी नहीं चिपकती हैं।
बहुत ही बढ़िया लगती है ये रेसिपी, खाने में बहुत ही टेस्टी है और बिल्कुल टाइम नहीं लगता है, बहुत ही हेल्दी है। आप बहुत जल्दी सुबह सुबह बना सकते हैं इसे, ब्रेकफास्ट में, लंच में बच्चों को दे सकते हैं, ऑफिस ले जा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, एक एक दाना बिल्कुल अलग है, बहुत ही बढ़िया लगते हैं, इसीलिए हम इसको पुलाव कहते हैं। तो बहुत ही टेस्टी है, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ।